फीमेल्स काजल की इंपोर्टन्स अच्छे से बता सकती हैं मेकप ना करने वाली महिलाएं भी काजल बहुत पसंद करती हैं करें भी क्यों ना ये आँखों को आकरशक दिखाता है इससे आँखें बड़ी भी दिखती हैं और चहरा तुरन ज़्यादा खुबसुरा दिखने लगता है बाजार में काजल की बड़ी रेंज मौजूर है कितने ही ब्रेंज दाबा करते हैं कि उनका काजल लंबे समय तक टिकने वाला गहरा काला रंग देगा लेकिन महेंगे से महेंगे काजल की इंग्रीडियन्स देखेंगे तो आपको कई सारे ऐसे केमिकल्स मिलेंगे जो आपकी आँखों के लिए बेहत नुकसान दायक करू सकते हैं ऐसे में काजल लबर्स क्या करें? घर पर बनाएं जी हाँ बादाम के साथ घर पर बनाएं काजल आपकी आँखों को कई सारे फायदे देगा बादाम काजल बनाने के लिए आपको चाहिए एक दीपक थोड़ा सर्सों का तेल दो से तीन गीरी बादाम रूई की बत्ती और एक थाली सबसे पहले एक दीपक ले अब इसमें सर्सों का तेल डाले आप जितना बड़ा चाहिए दीपक ले सकते हैं और उसे अकॉर्डिंग सर्सों का तेल डाले अब इसमें दो से तीन गीरी बादाम डाले अब दीपक में बत्ती डाल कर इससे जला ले बादाम में मौजूद विटिमिन E आँखों को हेल्दी बनाये रखने में मदद करेगा अब दीपक के आसपास दो कटूरी रख दे और फिर एक प्लेट की मदद से दीपक को ढग दे अब इसे थोड़ी देर के लिए छोट दे जैसे जैसे बादाम जलेगा प्लेट पर काजल जमा होना शुरू हो जाएगा थोड़ी देर के बाद प्लेट को स्लाइड करके देखेए आप देख सकते हैं कि प्लेट पर काजल जमाँ हो गया है अब चंबच की मदद से काजल को निकाल लें आप इस काजल में थोड़ा बादाम का तेल भी मिला सकते हैं ऐसा करने से इसके फाइदे दुगने हो जाएंगे आपका होम में नाच्रल काजल तयार है इस काजल को बच्ची की आँखों में भी बेफिक्र होकर लगाया जा सकता है इस काजल आपकि आखों को ठंडड़गों तो आप महंगी क्यमिकल बेस काजल छोड़कर घर पर ही बनाएं बादाम के साथ ये नाच्र एकाजב पर देक ही साथ य साथ नेंकी हैल्थ का भी खयाल रखेगा तो बादाम से काजल बनाने का ये स्मार्ट तरीका अगर आपको पसंद आये तो लाइक का बटन दबाईए इसे अपनी बेस्ट फिन के साथ ज़रूर शेयर करें और ऐसी ही कमाल की ब्यूटी डिप्स के लिए सब्सक्राइब करें एन बीटी कर दो दो बड़ बादाए कर दोदारो dawns तो लोड़ कि लूगर उ्यक्ता Kin कर दो बादा, तो बादा मिए Clock